हेलो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ Trade License Reprint कैसे करते हैं। यानी कि आपने ट्रेड लाइसेंस बनाए हैं या आप ट्रेड लाइसेंस अपना रिन्यूअल किए हैं और आप अपना ट्रेड लाइसेंस को डाउनलोड करना भूल गए हैं या कोई कारणवश आपका ट्रेड लाइसेंस खो गया है और आप चाहते हैं कि उस ट्रेड लाइसेंस को फिर से Reprint करना, तो मैं आज आपको प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरह से आप ऑनलाइन ट्रेड लाइसेंस को Reprint किया जाता है। तो चलिए जानते हैं किस तरह से आप अपना ट्रेड लाइसेंस को Reprint करेंगे।
सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूं।
दोस्तों आप गूगल का होम पेज खोल लीजिए। गूगल का होम पेज में सर्च बार में आपको टाइप करना है my H M C, my H M C dot in type करके सर्च कीजिए। करते ही आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये दिखाएगा यहाँ Howrah Municipal Corporations. आपको Howrah Municipal Corporation पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही ये आपको Howrah Municipal Corporation का ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चला जाएगा। जैसे कि आप एक देख सकते हैं कि हावड़ा म्यूनसिपल का ये ऑफिशियल वेबसाइट है। दोस्तों आपको करना क्या है, ऊपर में जो मेनू बार दिया है देखिए home, Howrah corporations department, project, citizen services, आपको सिटीजन सर्विसेज पर क्लिक करना है। देखिए मैंने सिटीजन सर्विसेज पर क्लिक किया। क्लिक करते ही आपके पास यहाँ मेनू आ जाएंगे। देखिए लाइसेंस दिखा रहा है, आपको लाइसेंस पर क्लिक करना है। लाइसेंस पर क्लिक करते ही देखिएगा एक नया पेज खुल जाएगा और ये लाइसेंस डिपार्टमेंट में आपको Howrah Municipal Corporation का लेके चला जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं ऊपर में मेनू दिया हुआ है। मेनू में देखिए दिया है online licence reprint, online licence reprint. देखिए Online License Reprint, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए दोस्तों आपके पास एक छोटा सा फॉर्म आ जाएगा। एक कॉलम को आपको फिलअप करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा है Online License Reprint, आप ऑनलाइन लाइसेंस को Reprint कर सकते हैं। क्या फिर देखिए नीचे कंडीशंस दिया है, कुछ लिखा है, देख पढ़ लीजिए। Licence generated through online payment within current financial year can be printed here. बोल रहा है कि लाइसेंस जो आप प्रिंट आउट करेंगे, Reprint करेंगे, वो वही लाइसेंस आप प्रिंट आउट कर सकते हैं, Reprint कर सकते हैं जिसका आपने ऑनलाइन रीपेमेंट किया है। ऑनलाइन अगर आपने ट्रेड लाइसेंस को रिन्यूअल किया है या ऑनलाइन आपने ट्रेड लाइसेंस बनाए हैं और एक साल का भीतर मीन्स करंट फाइनेंशियल ईयर में आप करंट फाइनेंशियल ईयर का ही आप यहाँ से आप अपना ट्रेड लाइसेंस का प्रिंट आउट करना कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए कि आप इस साल आपने ट्रेड लाइसेंस बनाए हैं ऑनलाइन, ऑनलाइन आपका ट्रेड लाइसेंस बनाया है या आपने रिन्यूअल कराया है ट्रेड लाइसेंस का और कोई कारणवश आपका ट्रेड लाइसेंस खो गया है या मिसप्लेस हो गया, आपको नहीं मिल रहा है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आकर आप उस ट्रेड लाइसेंस को Reprint करा सकते हैं, मतलब प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। जस्ट यहाँ क्या करना है, डिमांड नंबर, आपका जो डिमांड नंबर है, आपने जो पेमेंट किए थे ऑनलाइन, वहाँ पर देखिएगा डिमांड नंबर दिया होगा। आप डिमांड नंबर के अगेंस्ट में ही ट्रेड लाइसेंस रिन्यूअल करने या बनाने के लिए आप पेमेंट किए होंगे, तो डिमांड नंबर आपको रिसिप्ट कॉपी में मिल जाएगा, वहाँ से डिमांड नंबर दीजिएगा। सिर्फ याद रखिएगा दोस्तों, करंट फाइनेंशियल ईयर का ऑनलाइन पेमेंट का ही आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं अपना ट्रेड लाइसेंस का। उसके बाद अपना डिमांड नंबर डालने के बाद गो पर क्लिक कीजिएगा। गो पर क्लिक करते हैं देखिएगा आपके पास एक पीडीएफ फॉर्म में आपका ट्रेड लाइसेंस आ जाएगा और आप इसे प्रिंट आउट निकाल के आप अपने ऑफिस या ऑफिशियल पर्पज़ के लिए काम कर सकते हैं। तो।